नमस्ते दोस्तों, मैं कल्याणी आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel पर। आज हम बनाएंगे चने और उरद के दाल से कैसे बनाएं methauri. इसे बनाने के लिए हमें चाहिए भूरा कद्दू, चने का दाल, उरद का दाल, अदरक, सौंफ, मंगरेल, खड़ा गरम मसाला और हींग। उरद और चने के दाल को हम पाँच छः घंटे के लिए भिगो देंगे और इसे हम अच्छे से धुल लेंगे। धुलने के बाद हम सिल पर इसे पीसेंगे। बहुत बारीक नहीं पीसेंगे, इस तरीके से हम पीस लेंगे। देखिए हमारी दाल पीस गई है। अब हम भूरा कद्दू को बाबू से कटवा रहे हैं। बाबू हमारा कद्दू काट रहा है। कहा जाता है कि महिलाओं को कद्दू नहीं काटना चाहिए, पुरुष ही काटें। देखिए कितने अच्छे कद्दू हैं। अब इसे हम खुद काट लेंगे। इस तरीके से हम छोटे-छोटे टुकड़े काट लेंगे। इसके छिलके हम इस तरीके से उतार देंगे। देखिए कितने आसानी से छिल जा रहे हैं। अब हम कद्दू को कद्दूकस करेंगे। इस तरीके से हम कद्दूकस कर लेंगे। देखिए कितने अच्छे से हो जा रहा है कद्दूकस। अब हम कद्दूकस किया हुआ कद्दू को अच्छे से निचोड़ देंगे, सारा पानी निकाल देंगे। अब हम अदरक को अच्छे से छील लेंगे। छीलकर छोटा-छोटा टुकड़े काट लेंगे और इसे हम सिल पर पीसेंगे। बहुत बारीक नहीं पीसेंगे, इस तरीके से पीस लेंगे। अब हम गरम मसाला पीसेंगे। अब हम खड़ा गरम मसाला पीसेंगे। देखिए हमारा मसाला पिस गया है।
सिल पर पीसने पर बहुत खुशबू आती है। देखिए ये हमारी दाल पिसी हुई है। अब इसमें हम कद्दूकस किया हुआ कद्दू डाल देंगे। अब हम पिसा हुआ अदरक डालेंगे, सौंफ डालेंगे, मंगरेल डालेंगे, गरम मसाला डालेंगे और हींग डाल देंगे। अब हम इन सभी को दाल में मिलाएंगे। अच्छे से इसे हम फेंट लेंगे सभी चीज़ों को डालकर। देखिए हमारी दाल फेंट गई है। सबसे पहले अन्नपूर्णा देवी और सभी देवताओं के नाम पर methauri हम देंगे। आइए हम पारंपरिक गीतों के साथ methauri बनाते हैं। हमरे ससुर के दस बिगहा त हरवा चलावे त खेतवा का जोतई तो खेतवा का जोतई हो। एहो सासू मोरी बोवेलिन रुदिया लहर लहर लहरे झपसिए के फरै झपसिए के फरई हो। उर तोड़ी लाई जेठनिया त घाम सुखावै तो घाम सुखावई हो। एहो ननद मोरी पीटेलिन रुदिया त सूप से पाछोरै त सूप से पाछोरै त दानवा निकालै त दानवा निकालै हो। सासु मोरी लाई चकरिया उरदी दरी डारी, उरदी दरी डारी हो। साँझे भिगोई उरुदिया भोरैये उठी पीसै, भोरैये उठी पीसई हो। एहो रची रची डारेलिन methauri त देवता मानवै, त देवता मानवई हो। आव सब देवता हमारे घरे आसन लगौबे, तुमाई बैठौबे, तुमाई बैठौबई हो। एहो प्रेम से भोजन करौबे, आंचल से पैया लगबै, आंचल से पैया लगबै हो। दोस्तों, आप लोग ये बताइएगा कि हमारी methauri डालने का तरीका आप लोगों को कैसा लगा। और जी हाँ, और आप लोग बताइएगा कि आप लोग के यहाँ इसे क्या कहते हैं। कुछ लोग अदौरी कहते हैं, कुछ लोग कोहड़ौरी कहते हैं, कुछ लोग बड़ी कहते हैं। हमारे यहाँ तो methauri कहा जाता है। आप लोग के यहाँ क्या कहा जाता है वो आप लोग कमेंट में बताइएगा। देखिए, हमने पूरा methauri डाल दिया। धूप भी काफ़ी हुआ है। रेसिपी आप लोगों को पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। इसी तरह मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्ते, धन्यवाद।